बच्चों, हम हमारी पुस्तिका का अध्याय आठ पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है हाशियाकरण से निपटना। इससे पूर्व के अध्याय में हमने हाशियाकरण की समझ के बारे में अध्ययन किया, जिसमें हमने दो अलग अलग समूहों, जिसमें मुस्लिम समुदाय एवं आदिवासी के बारे में और उनकी असमानता और भेदभाव के जो अनुभव थे उनके बारे में विस्तार से अध्ययन किया। बच्चों, ये जो दोनों समूह थे ये माना कि कम ताकतवर थे समाज में, लेकिन इन्होंने अपनी समानताओं को प्राप्त करने के लिए, अपने अधिकार के अधिकारों को प्राप्त करने के लिए जो संघर्ष था उनको विभिन्न रणनीतियों के माध्यम से प्राप्त करने की कोशिश की थी। साथ ही इनका संघर्ष और दलीलें आज तक भी लगातार सरकार के समक्ष बनी हुई हैं। तो बच्चों, हम इस अध्याय के तहत ये जानने का प्रयास करेंगे कि एवं हम इस अध्याय में यह भी जानेंगे कि असमानता से निपटने के लिए संविधान में कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं, यानी कि कौन-कौन से अधिकार प्रदान किए गए हैं, इन अधिकारों को कानूनों का रूप किस प्रकार से दिया जाता है। साथ ही अंत में हम ये भी जानने का प्रयास करेंगे कि विभिन्न प्रकार के जो अधिकार दिए हैं उनमें जो कानून बनाए गए हैं उनके अनुसार जो सरकारें हैं वो कौन-कौन सी नीतियों का निर्धारण करती है इन हाशियाकरण के निपटान के लिए। तो इन सब बातों के लिए हम इस अध्याय का विस्तार से अध्ययन करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। बच्चों, हम यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण कानूनों का भी जिक्र करेंगे, यानी कानूनों का जिक्र हम इसलिए करेंगे ताकि आपको आसानी से समझ में आ सके कि जो संविधान है वो किस प्रकार से हमारे अधिकारों की रक्षा करता है और उसके तहत ही सामान्य जनता के लिए समानता स्थापित करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बच्चों, हम बात करते हैं हमारे संविधान के मौलिक अधिकारों की। बार बार में मौलिक अधिकारों की हम बात इसलिए करते हैं क्योंकि हमने पहले अध्याय में ये पढ़ा था कि हमारा जो संविधान है उसके कुछ आदर्श और कुछ सिद्धांत हैं जो कि सूत्रबद्ध किए गए हैं और वो आदर्श और सिद्धांत मौलिक अधिकारों के द्वारा ही परिभाषित किए जाते हैं। यानी कि जो मौलिक अधिकार हैं वो हमारे संविधान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण भाग हैं और इनके तहत सभी देशवासियों को समानता प्राप्त है। यानी मौलिक अधिकार के माध्यम से संविधान के अंतर्गत समानता की स्थापना की गई है। तो इसके तहत हम ये देखते हैं कि ये मौलिक अधिकार जो हाशियाकरण के जो समुदाय हैं या जो हाशियाई समुदाय हैं उनको किस प्रकार से ये न्याय प्रदान करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं मौलिक अधिकारों का उपयोग। बच्चों, हमारे संविधान के तहत जो मौलिक अधिकार हैं उनमें से अनुच्छेद 14, अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 17 और 21 ये कुछ ऐसे संवैधानिक अनुच्छेद हैं जो हाशियाई समूह को न्याय प्रदान करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। जो हम अनुच्छेद 14 की बात करते हैं, इस मौलिक अधिकार के तहत बच्चों समानता का अधिकार प्रदान किया गया है। यानी इसके तहत ये बात कही गई है कि जो कानून होगा वो सभी लोगों के लिए समान होगा। हमने पहले भी बात की थी कि अनुच्छेद 14 के तहत कहा गया है कि जो कानून की नज़र में सभी व्यक्ति समान होगा, यानी और दूसरी बात ये कही गई थी कि कानून सभी का समान संरक्षण प्रदान करेगा, यानी कि किसी भी अपराध के लिए समान रूप से सजा का प्रावधान भी किया गया है। तो इसके तहत ये जो समुदाय हैं जिनके साथ में लगातार भेदभाव हो रहा है, वो इस मौलिक अधिकार के तहत समानता प्राप्त करने के हकदार होते हैं। दूसरी बात है बच्चों अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद पंद्रह के तहत स्वतंत्रता का अधिकार हमें प्रदान किया गया है और इस अधिकार के तहत ये बात कही गई है कि किसी भी व्यक्ति के साथ में या किसी भी समूह के साथ में किसी जाति, धर्म, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। इस स्वतंत्रता के तहत बच्चों सभी लोगों को कहीं पर भी रहने की स्वतंत्रता है, अपनी अभिव्यक्ति देने की स्वतंत्रता है, भाषण देने की स्वतंत्रता है, कोई भी संघ बनाने की स्वतंत्रता है। साथ में इसमें ये भी अनुच्छेद 21 के तहत जीवन की स्वतंत्रता भी शामिल की गई है और जीवन की स्वतंत्रता के तहत बच्चों हमें ये अधिकार प्राप्त है कि हम हमारे प्राणों की रक्षा के लिए, साथ ही स्वास्थ्य की रक्षा के लिए, साथ ही शिक्षा के लिए जितने भी हमें अधिकार हैं वो जीवन की स्वतंत्रता के तहत हमें प्रदान किए गए हैं। इसके तहत हमारी जो आ, मीडिया आती है जिसमें हम अभिव्यक्ति का कर, दे सकते हैं, वो सब इस स्वतंत्रता के तहत यानी इस अधिकार के तहत आते हैं। किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन या व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता। कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया को जोड़कर इस अधिकार को पूरा किया जा सकता है। यानी कि बच्चों ये जो अधिकार हैं ये सभी लोगों को स्वतंत्रता के साथ साथ में समानता प्रदान करते हैं। एक हमारा अनुच्छेद 25 क्या कहता है, इस मौलिक अधिकार के तहत विवेक की स्वतंत्रता और किसी भी धर्म को मानने, अपनाने, प्रचार प्रसार करने की स्वतंत्रता सुनिश्चित की गई है। यानी कि हमने जो इससे पहले वाले अध्याय में जो मुस्लिम समुदाय की बात की थी उसके तहत देखो हमारे 25वें अनुच्छेद के तहत विवेक यानी कि कोई भी व्यक्ति अपने विवेक से किसी भी धर्म को अपना सकता है, किसी भी धर्म में अपनी आस्था जता सकता है, यानी कि धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। जो अल्पसंख्यक वर्ग हैं वो लगातार भेदभाव के शिकार हो रहे हैं, तो उनके इस भेदभाव से निपटान के लिए यह जो मौलिक अधिकार है ये बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है।
अनुच्छेद 26 जो है, ये हमारा जो मौलिक अधिकार है, ये भाषा, लिपि, संस्कृति को सुरक्षित रखने के लिए अल्पसंख्यकों के अधिकारों की रक्षा करता है। इसके तहत भाषा, अपनी लिपि जो भी आप लिख रहे हैं, यानी कि जो आपकी लेखन जो शैली है वो लिपि, उसके साथ में आपकी जो अभिव्यक्ति है, भाषा वो किस तरह की होगी, इन सबको सुरक्षित रखने का हमें अधिकार प्रदान किया गया है। अनुच्छेद 27 के तहत बच्चों अल्पसंख्यकों की हितों हितों की रक्षा के तहत ये बात कही गई है कि जो सरकार होगी वह सरकार जो कर लगाती है, यानी कि जो व्यय करती है, जो पैसा व्यय करती है, वो समान रूप से व्यय किया जाएगा सभी धर्मों की संस्थाओं में, यानी जो शैक्षिक संस्थाएं हैं धर्मों की, उनमें सरकार के द्वारा पैसा खर्च करने में किसी भी तरीके का भेदभाव नहीं किया जाएगा। यानी कि जो ये अनुच्छेद 27 के तहत जो मौलिक अधिकार प्रदान किया गया है उसमें अनुदान की व्यवस्था के बारे में बताया गया है। यानी कि सरकार के द्वारा जो अल्पसंख्यकों की संस्थाएं हैं, जो कॉलेज हैं, जो विद्यालय हैं, उनमें सरकार के द्वारा अनुदान की जो राशि है वो बराबर हिस्सों में बांटी जाएगी, किसी भी प्रकार का धार्मिक भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये कौन से अनुच्छेद में कहा गया है? अनुच्छेद 27 के मौलिक अधिकार के तहत। बात करते हैं अनुच्छेद 29 की। इस अनुच्छेद के तहत बच्चों जो अल्पसंख्यक वर्ग हैं उनके हितों को संरक्षित किया गया है, उनके हितों की रक्षा की गई है। इसमें जो अल्पसंख्यक वर्ग हैं, यानी कि हमारे समुदाय के अंतर्गत जो धार्मिक और भाषाई रूप से लोग कम हैं, उनकी भाषा का, लिपि का और उनकी संस्कृति के संरक्षण की बात कही गई है। इस मौलिक अधिकार के तहत बच्चों जो भी ये अल्पसंख्यक वर्ग हैं, ये अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति को बचाने के लिए हर प्रयास कर सकते हैं, उनका प्रचार प्रसार करते हैं, लोगों तक अपनी जो संस्कृति है उसको पहुंचाने का इनको अधिकार है और साथ में अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति को समुदाय में स्थापित करने का इसमें अधिकार दिया गया है। कौन से अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 29 के तहत। बात करते हैं अनुच्छेद 30 की। बच्चों हमारा ये जो मौलिक अधिकार है अनुच्छेद 30, ये बात करता है जो अल्पसंख्यक वर्ग हैं उनकी संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन संबंधी। इनकी संस्थाएं क्यों होंगी भाई शैक्षिक संस्थाएं? क्योंकि हम ये जानते हैं कि जो अल्पसंख्यक वर्ग हैं उनकी संस्कृति बाकी समुदाय से क्या है, भिन्न है, और भिन्नता होने के कारण उनकी संस्कृति को बचाए रखने के लिए शैक्षिक संस्थानों का खोलना जरूरी है। यानी कि विद्यालय, स्कूलों के माध्यम से उनकी संस्कृति का प्रचार प्रसार करना और संरक्षित करना आवश्यक होता है। तो इस मौलिक अधिकार के तहत इन अल्पसंख्यक लोगों को यह अधिकार प्रदान किया गया है कि वह अपने धर्म या अपनी संस्कृति से संबंधित जो शैक्षिक संस्थाएं हैं उनकी स्थापना करें, साथ में उनका प्रशासन करने का भी उनको अधिकार दिया गया है। बच्चों इसके तहत हम देखते हैं कि कुछ हमारे समाज में जो विद्यालय होते हैं उनके अलग-अलग प्रकार होते हैं। जैसे कुछ सरकारी विद्यालय होते हैं, कुछ सरकार के द्वारा अनुदान प्राप्त विद्यालय होते हैं और कुछ निजी विद्यालय होते हैं। समझ में आ रहा है? तो जो सरकारी विद्यालय होता है बच्चों, उसमें तो हम किसी भी धर्म से संबंधित कोई भी बात नहीं कर सकते, यानी कि धार्मिक शिक्षा के ऊपर हम ज़्यादा फोकस नहीं कर सकते। सरकार के द्वारा सहायता प्राप्त जो हैं उनमें भी हम इतना ज़्यादा धार्मिक शिक्षा के ऊपर ज़्यादा प्रभाव नहीं दिखा सकते। क्यों? क्योंकि हम धर्मनिरपेक्ष देश में रहते हैं। लेकिन बात करते हैं अल्पसंख्यकों की, तो जो अल्पसंख्यक समुदाय के जो विशेष विद्यालय होते हैं, जैसे हमने बात की थी कि मुस्लिम समाज के लिए मदरसे खोले जाते हैं और बौद्ध समाज के लिए जो बौद्ध धर्म के लोग हैं वो मठ खोलते हैं, सिख धर्म के जो लोग हैं वो गुरुद्वारे के तहत अपनी जो शिक्षाओं का प्रचार प्रसार करते हैं। तो ये जो अल्पसंख्यक धर्म के लोग होते हैं इनको उन अनुच्छेद 30 के मौलिक अधिकार के तहत ही ये अधिकार प्रदान किया गया है कि ये अपने संस्कृति को बचाए रखने के लिए और उसको पोषित करने के लिए, उसका प्रचार प्रसार करने के लिए अपने विद्यालय भी खोल सकते हैं और अपने विद्यालयों का प्रशासन भी इनको करने की छूट दी गई है। समझ में आ रहा है? बात करते हैं हम अनुच्छेद 350 ए की। बच्चों, ये जो अनुच्छेद है ये सभी लोगों के लिए है और मुख्य रूप से अल्पसंख्यकों के लिए भी है। इस अनुच्छेद के तहत हमें यह अधिकार प्रदान किया गया है कि जो भी शिक्षा प्रदान की जाएगी वो उसकी मातृभाषा में, यानी कि जो बच्चा अपने जन्म से जो भाषा बोलता है, जो उसकी मूल भाषा है, उसके अंदर उसको शिक्षा प्रदान करने का अधिकार दिया गया है, यानी मातृभाषा के तहत वह शिक्षा प्राप्त करने का अधिकारी है। तो बच्चों, इस अनुच्छेद के द्वारा हम ये बात भी कह सकते हैं कि जो हमारी गांवों के अंदर या फिर जो समाज के अंदर जो कुछ लोग हैं वो अपनी कुछ मूल बोलियां बोलते हैं या कुछ भाषाएं बोलते हैं। जैसे हमने पूर्व के अध्याय में बात की थी कि आदिवासियों की अपनी एक भाषा होती है और वह उस भाषा को अपने समुदाय में ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करना चाहते हैं। तो ऐसे ऐसी स्थिति में ये जो अधिकार है दिया गया है इस अनुच्छेद के तहत, ये अधिकार उनकी भाषा का संरक्षण करता है। तो बच्चों, इस तरीके से ये जो कुछ मौलिक अधिकार हैं जो विशेष रूप से हमें हाशियाकरण से बचाने के उपाय के तरीके उपायों के रूप में हम इनको काम में ले सकते हैं। इन अमौलिक अधिकारों के तहत बच्चों जो हाशियाई समुदाय हैं वो लगातार संघर्षों में इन मौलिक अधिकारों का उपयोग करते रहे हैं, यानी कि इन अधिकारों के तहत वो सरकार पे दबाव बनाते हैं कि सरकार इन अधिकारों को ध्यान में रखते हुए कानूनों का निर्माण करे और साथ में ही समाज में समानता की स्थापना करे। यानी कि जो भी भेदभाव हो रहे हैं उनमें इन अधिकारों के तहत जो हाशियाई समुदाय हैं लगातार समा सरकार पर दबाव बनाते हैं, संघर्ष करते हैं, विद्रोह करते हैं। कई रणनीतियों के माध्यम से ये जो हाशियाई समुदाय हैं अपनी आवाज़ उठाते हैं, जिसके अंतर्गत वो अपने धार्मिक सांत्वना या फिर क्या करते हैं कि अपनी आत्म परिष्कार करते हैं, यानी अपने समाज के अंदर बहुत सारी जो कमियां हैं उनका निदान करते हैं। साथ में अपनी शिक्षा और आर्थिक रूप से उन्नति के माध्यम से वो अपनी आ, समाज का, अपने समुदाय का विकास करने का प्रयास करते हैं बच्चों। तो ये जो मौलिक अधिकार हैं ये लगातार सरकार के ऊपर दबाव बनाते हैं। किसके लिए? कानून बनाने के लिए। किस प्रकार के कानून? ऐसे कानून जो समाज में भेदभाव को कम कर सकें, जो हाशियाई जो समुदाय है उनकी रक्षा कर सकें। तो इस प्रकार से बच्चों ये पहला तरीका हो गया जिससे हम हाशियाकरण से बच सकते हैं, क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं? हाशियाकरण से निपटने की। तो आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से हमारे संविधान में मौलिक अधिकारों के माध्यम से, यानी कि मौलिक अधिकार प्रदान करके एक हथियार प्रदान किया गया है आम जनता को, आम समुदाय को, ताकि वो अपने अधिकारों की रक्षा के लिए सरकार पर दबाव बना सके और सरकार को विवश कर सकें ऐसे कानून और ऐसी नीतियां बनाने के लिए जो समाज में समानता स्थापित करने के लिए जरूरी होती हैं। तो चलिए बात करते हैं बच्चों, इन अधिकारों में समान रूप से जो उपलब्ध हाशियाई समुदाय हैं वो क्या करते हैं कि जो बाकी लोग तो होते ही हैं, साथ साथ में जो हाशिया समुदाय होते हैं वो बच्चों मौलिक अधिकारों के माध्यम से दो प्रकार से सरकार के ऊपर दबाव बनाते हैं, यानी कि दो प्रकार से मौलिक अधिकारों का उपयोग करते हैं। पहला तो वो किस प्रकार से उपयोग करते हैं? पहला तो वो इन मौलिक अधिकारों के आधार पर सरकार को अपने साथ में होने वाले अन्याय के ऊपर ध्यान दिलवाने के लिए बार बार संघर्ष करते रहते हैं, यानी कि सरकार को बार बार ये चेतावनी देते रहते हैं कि हमारे जो मौलिक अधिकार हैं उनके उनकी रक्षा करना आपका धर्म बनता है और हमारे साथ जो अन्याय हो रही है वो नहीं होनी चाहिए। तो ऐसा दबाव बनाते रहते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि कई समुदायों के द्वारा, आदिवासियों के द्वारा, अल्पसंख्यक वर्गों के द्वारा समय समय पे बहुत सारे संघर्ष किए जाते हैं, बहुत सारी सभाएं की जाती हैं जिससे सरकार को विवश किया जाता है कि उनके ऊपर जो अन्याय हो रहा है उस पर ध्यान दिया जाए। दूसरे ये क्या करते हैं, इन मौलिक अधिकारों के तहत सरकार को इस तरीके से भी विवश करते हैं कि वो इन अधिकारों से कानूनों का निर्माण करे, यानी कि इन अधिकारों पर ध्यान देके कानून बनाए जाएं। और बच्चों इन मौलिक अधिकारों के तहत ही हमारी सरकारें बहुत सारे कानून बना रही हैं और आगे भी ऐसी स्थिति में इन अधिकारों का उपयोग किया जाता रहेगा। तो इस तरीके से हम ये देखते हैं कि किस प्रकार से मौलिक अधिकार हाशियाकरण से निपटान के लिए आवश्यक होते हैं। मौलिक अधिकारों के माध्यम से अल्पसंख्यकों को धर्म, सांस्कृतिक और शैक्षणिक विकास के विशेष प्रावधान दिए गए हैं। हमने अनुच्छेद 29 और 30 पढ़ा था। 29 और 30 में यही बात कही गई थी कि उनकी शैक्षणिक और सा, जो सांस्कृतिक जो विकास है, जो संरक्षण है, उसका विशेष प्रावधान होता है। कौन से अनुच्छेद में ये बात कही गई है? अनुच्छेद 29 और अनुच्छेद 30 के तहत। सांस्कृतिक अधिकारों की व्यवस्था करके संविधान ऐसे समूहों को सांस्कृतिक न्याय देने का प्रयास किया गया है। यानी कि सांस्कृतिक न्याय यानी इन लोगों को भी जो कि हाशियाई पे हैं, जिनकी संख्या कम है, उनको भी अपनी संस्कृति को बचाए रखने का पूरा अधिकार प्रदान किया गया है। किसके माध्यम से? संविधान के माध्यम से। तो इस प्रकार बच्चों, संविधान भी हमारे समाज में हाशियाकरण को निपटान के लिए मौलिक अधिकारों के माध्यम से कई तरीके प्रदान करता है। अब बात करते हैं बच्चों, हम आ, हमारे संविधान के द्वारा दूसरा एक बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत प्रस्तुत किया गया है जिसे हम सामाजिक न्याय कहते हैं। क्या कहते हैं? सामाजिक न्याय। सामाजिक न्याय के तहत यानी समाज के अंदर न्याय की स्थापना। सामाजिक न्याय का मतलब क्या होता है कि जो न्याय होता है उसका जो वितरण होता है वो समान होना चाहिए, यानी समान वितरण के लिए किए गए न्याय को ही सामाजिक न्याय कहा जाता है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी व्यक्ति विशेष, किसी समूह विशेष के ऊपर न्याय के लिए ज़्यादा ध्यान दिया जाए और बाकी समाज के ऊपर ध्यान नहीं दिया जाए। तो इसके लिए बच्चों सरकार क्या करती है? सरकार विभिन्न प्रकार की योजनाएं बनाती है, विभिन्न प्रकार की नीतियों का निर्धारण करती है। क्यों? ताकि जो समाज के अंदर जो निम्न स्तर के समूह हैं, जिन स्तरों को बाकी समुदाय के बराबर लाने के लिए यानी समानता बनाने के लिए कई कानून, कई नीतियों का निर्माण किया जाता है, जिसके तहत हम देख सकते हैं कि हमारे समाज में अनुसूचित जाति के लिए, अनुसूचित जनजाति के लिए या फिर जो अन्य पिछड़ा वर्ग होता है उनके माध्यम से कई आरक्षण की नीति प्रदान की गई है, कई योजनाएं चलाई जा रही हैं, जैसे महिलाओं के लिए, दलितों के लिए अलग-अलग योजनाएं हैं। अगर हम बात करें हमारे विद्यालय में, हमारी शिक्षा में, तो विभिन्न प्रकार के छात्रावास खोलना, हमें जो आरक्षण के तहत विभिन्न प्रकार के विद्यालयों की स्थापना करना, ये सारे कार्य जो होते हैं ये सरकार की नीतियों के तहत आते हैं। और इन्हीं नीतियों और इन्हीं कानूनों के माध्यम से सरकार क्या करती है, सामाजिक न्याय की स्थापना करती है। यानी सामाजिक न्याय की स्थापना से मतलब होता है न्याय का समान वितरण, सभी लोगों में न्याय समान हो। समाज जो सुविधाएं एवं अवसर हम अपने लिए चाहते हैं समाज के अंतर्गत, वही दूसरों को भी दे, यही सामाजिक न्याय है। ऐसा होने पर समता मूलक समाज बनेगा एवं प्रत्येक व्यक्ति को अपनी प्रतिभा के विकास का अवसर मिलेगा, तभी समूचे समाज की प्रगति हो सकती है। सामाजिक न्याय की स्थापना के लिए केंद्र व राज्य सरकारें हाशियाई समूहों को जरूरत की सुविधाएं मुहैया कराने के अलावा कानूनों व नीतियों का इस्तेमाल करती है। और बच्चों, इसके तहत आपको ध्यान हो तो सबसे बड़ी जो नीति है वो है आरक्षण की नीति। यानी आरक्षण की नीति प्रदान करके ही जो हाशियाई समुदाय हैं या जो पिछड़े समुदाय हैं उनको विशेष प्रावधान किया गया है समाज में बराबर लाने के लिए। अगर हम आरक्षण की व्यवस्था देखते हैं तो बच्चों, इसके तहत हमारे देश में तीन सूचियां बनाई गई हैं और उन सूचियों में अलग-अलग जाति धर्म के लोगों को सम्मिलित किया गया है। समझ में आ रहा है? तो हम देखते हैं जो हमारी सूची है एक अनुसूचित जाति की जो होती है जिसको हम शेड्यूल कास्ट कहते हैं, यानी एससी की जो कैटेगरी होती है। दूसरी सूची के अंतर्गत अनुसूचित जनजाति होती है जिसे एसटी कहते हैं, और अन्य पिछड़ा वर्ग होता है जिसमें अदर बैकवर्ड क्लास यानी कि ओबीसी होती हैं। इसके अंदर बच्चों जो जातियां होती हैं, जो दलित कही जाने वाली जातियां आती हैं, इसके अंदर अनुसूचित जाति के अंतर्गत जो आदिवासी लोग होते हैं उनको सम्मिलित किया गया है, और अन्य पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत वो जातियों को सम्मिलित किया गया है जो आर्थिक और सामाजिक रूप से बाकी समाज से पिछड़ी हुई हैं। तो बच्चों, इस आधार पर हमारे संविधान के तहत आरक्षण प्रदान करने के लिए या फिर समाज में सामाजिक न्याय स्थापित करने के लिए ये तीन प्रकार की सूचियां बनाई गई हैं। अगर हम बात करते हैं अनुसूचित जाति के अंतर्गत जो दलित लोग आते हैं बच्चों, दलित का मतलब क्या होता है, जैसा कि आपकी पुस्तिका में भी दिया गया है, दबा कुचला। दलित का मतलब क्या होता है, दबा कुचला। और ये जो जातियां होती हैं ये बहुत प्राचीन समय से ही लगातार समाज में इनका, जो इनका शोषण होता आया है और ये ऐसे ही कार्य करते रहे हैं। ऐसे कार्यों को इनकी मानवीय प्रतिष्ठा धूमिल होती है। तो ये जो दलित वर्ग भी होता है बच्चों, ये भी हाशिए पे ही हम मानते हैं, यानी कि हम हाशियाकरण की जो बात कर रहे हैं उसके अंदर वर्गों के अंदर मुस्लिम लोग तो आते ही हैं, साथ ही में आदिवासी लोग भी आते हैं और साथ में दलित वर्ग आते हैं, महिला वर्ग भी इसके तहत ही आती है। तो ये सारे जो वर्ग हैं, ये सारे वर्ग आरक्षण के माध्यम से इन्हें सरकार ने विशेष प्रावधान दिए गए हैं, विशेष छूट दी गई है। अब क्या-क्या छूट दी गई है आप देखते होंगे, जब हम शिक्षा के अंतर्गत जाते हैं तो वहाँ पर आरक्षण के तहत सीटें निर्धारित होती हैं। विद्यालयों के अंतर्गत भी आरक्षण के तहत हर कैटेगरी की अपनी-अपनी सीटें निर्धारित होती हैं। अगर हम बात करें कि संसद के अंदर या राज्य विधायिकाओं के अंतर्गत भी सीटें निर्धारित होती हैं, जैसे हमने पहले भी पढ़ा था पूर्व के अध्याय में कि जो संसद में सीटें होती हैं उसके अंतर्गत एससी और एसटी की अलग अलग सीटें निर्धारित की गई हैं, यानी कि जो चौरासी सीटें हैं वो तो हैं एससी की और जो सैंतालीस सीटें हैं वो हैं एसटी की, यानी कि कुल मिलाकर हमारे संसद के अंदर 131 जो सीटें हैं वो आरक्षित सीटें हैं। तो बच्चों इनके माध्यम से क्या होता है कि जो सरकार जो होती है, यानी कि जो व्यवस्थापिका होती है, हमारी संसद होती है, उसके तहत इन लोगों का भी जो कि समाज के अंदर जिनकी स्थिति कमज़ोर है उन लोगों को भी बराबर का दर्जा प्राप्त होता है, यानी कि केंद्र और राज्य विधानमंडलों के अंतर्गत भी इनकी मजबूती बढ़ जाती है। दूसरी बात है, सरकारी नौकरियों में भी हमने देखा है कि आरक्षण के माध्यम से सरकारी नौकरियों में भी विशेष सीटों का प्रावधान किया गया है। साथ ही शैक्षिक जो संस्थानें हैं उनके अंदर भी अंतर्गत भी जो ये सूचियां बनाई गई हैं उनके आधार पर क्या किया जाता है, एडमिशन लिया जाता है शैक्षिक संस्थाओं में। साथ ही बच्चों एक कट ऑफ की भी नीति होती है। आपने कॉलेजों के अंतर्गत या जो बड़े विद्यालय होते हैं, जो बहुत प्रसिद्ध विद्यालय होते हैं, उनमें एक कट ऑफ रखी जाती है बच्चों। सरकार के माध्यम से इस नीति के माध्यम से क्या किया जाता है, कट ऑफ के तहत कुछ एक प्रतिशत रख दिया जाता है और उस प्रतिशत से ऊपर के जो भी लोग होते हैं, बच्चे होते हैं जिनके अंक अच्छे आते हैं, उनको ही शामिल किया जाता है। बाकी जो बच्चे होते हैं जिनके निम्न अंक होते हैं वो उस कट ऑफ से बाहर हो जाते हैं और उन विद्यालयों के अंतर्गत उनका एडमिशन नहीं होता है। तो इस नीति के माध्यम से भी बच्चों, इस कट ऑफ के माध्यम से भी आरक्षण का इन्हें क्या किया जाता है, लाभ प्रदान किया जाता है, यानी आरक्षण के माध्यम से शैक्षिक संस्थानों में लाभ प्रदान किया जाता है। इसी सिद्धांत पर सरकार विकास के कई जो नीतियां भी बनाती हैं, कई कार्यक्रम, कई योजनाओं का निर्माण भी करती है, जो मुख्य रूप से कई कई योजनाएं या कई कार्यक्रम तो विशेष रूप से किसी दलित वर्ग के लिए या किसी जनजाति वर्ग के लिए या फिर किसी अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए ही बनाए गए हैं। आप अगर देख सकते हैं आरक्षण के अलावा भी बहुत सारी ऐसी योजनाएं हैं जिसमें छात्रवृत्ति प्रदान करना है, छात्रावास खोलना है या और अन्य सुविधाएं प्रदान करना है, ताकि एससी, एसटी और ओबीसी यानी कि सभी जो अनुसूचित ये सूचियां हैं उनके जो व्यक्ति हैं, बालक हैं, उनका विकास हो सके, सांस्कृतिक विकास हो सके और उनका सामाजिक विकास हो सके। तो इस प्रकार से बच्चों इसके माध्यम से भी सरकार सामाजिक न्याय की स्थापना करती है। और सामाजिक न्याय में हमने किस बात की चर्चा की है, आरक्षण की, यानी कि आरक्षण के माध्यम से भी सामाजिक न्याय प्रदान किया जाता है। अब कई बच्चों के दिमाग में एक सवाल उत्पन्न हो रहा होगा कि जो आरक्षण हमें प्रदान किया गया है उसकी प्रक्रिया कैसे हो सकती है, यानी कि हम सामान्य लोग आरक्षण का फायदा किस प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं।
तो बच्चों इसके लिए हमें क्या होता है कि जो भी बच्चा या जो भी व्यक्ति जिस जाति के अंतर्गत आता है उन सब जातियों की जो कि पिछड़ी जातियां मानी जाती हैं आर्थिक रूप से या सामाजिक रूप से, उनकी एक सूची बनाई गई है और वह सूची केंद्र सरकार के पास में भी होती है और अपने अपने राज्यों के अंतर्गत भी होती है। और उस सूची के अंदर जो जातियाँ आती हैं, जो धर्म आते हैं या जो अल्पसंख्यक लोग आते हैं, उनका अपना अपना एक पूरा स्तर होता है। उसके आधार पर यानी कि उन सूचियों के आधार पर उन जातियों को क्या विशेष प्रावधान दिया जाता है। तो आप जिस भी जाति से संबंधित हैं, आपको लगता है कि मेरी जाति इन पूरी लिस्ट के अंदर शामिल है, तो आपको अपना जाति प्रमाण पत्र बनवाना होगा। जाति प्रमाण पत्र जब हम बनवा लेते हैं बच्चों, तो उस प्रमाण पत्र के आधार पर हम विद्यालय के अंदर यानी शैक्षिक जो भी संस्थाएं होती हैं उनमें या किसी भी योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए अपनी उस जाति प्रमाण पत्र का उपयोग करते हैं और जो भी हम फॉर्म भरते हैं उसमें उस जाति प्रमाण पत्र को लगाया जाता है और सरकार उस जाति प्रमाण पत्र के आधार पर हमें विशेष प्रावधान या विशेष लाभ प्रदान करती है। तो ये आपने अच्छे तरीके से देखा होगा। छात्रवृत्तियों के लिए भी हमें हमारी जो जाति प्रमाण पत्र है उसकी आवश्यकता होती है और बाकी हमें एडमिशन के लिए भी हमारे जाति प्रमाण पत्र की आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार से आरक्षण की जो पूरी प्रक्रिया होती है वो कार्य करती है और इस प्रक्रिया के माध्यम से सभी लोगों को जो कि पिछड़े हुए हैं उनको लाभ प्रदान किया जाता है। किसके माध्यम से? सरकार की नीतियों और योजनाओं के माध्यम से। तो आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से मौलिक अधिकार और किस तरीके से ये जो आरक्षण की नीति है, योजनाएं हैं, वो हाशियाकरण को कम करने के लिए अपनी भूमिका निभाती हैं। अब बात करते हैं बच्चों एक ऐसी कहानी का जो कहानी आपको समाज के अंदर जो हाशिया समुदाय होता है, दलित समुदाय होता है, उसकी पीड़ा का बखान करती है। आपकी किताब के अंदर एक बहुत ही बड़ा केस स्टडी बनी हुई है, केस स्टडी लिखी हुई है, जिसके तहत क्या है बच्चों कि एक गांव होता है जिसका नाम होता है जकमालपुर। क्या नाम होता है? जकमालपुर। इस गांव के अंतर्गत बच्चों एक परंपरा चली आ रही है और वह परंपरा क्या है बच्चों की, इसमें पाँच सालों के अंतर्गत अपने जो स्थानीय देवता होता है उसकी पूजा की जाती है और उस पूजा के तहत आसपास के 20 गांवों के बड़े-बड़े जो पुजारी लोग होते हैं वो इकट्ठा होते हैं। किसके लिए? पूजा करने के लिए। और जब वो लोग इकट्ठा होते हैं तो वहाँ पर एक विशेष रस्म की जाती है और वो रस्म क्या की जाती है? वो रस्म की जाती है धोवन की रस्म। ठीक है, धोवन की रस्म क्या होती है? धोवन की रस्म होती है यानी पुजारी जो बैठे होते हैं उनके पैरों को धोया जाता है और उन पैरों को धो के जो पानी होता है उससे कोई भी जो दलित समुदाय से संबंधित व्यक्ति होता है उस जल से वह स्नान करता है। यह एक परंपरा है धोवन रस्म की। तो यहाँ पर हम देखते हैं जो जकमालपुर गांव है उस गांव के अंतर्गत यह रस्म की जाती है और वहाँ पर एक बच्चा है जिसका नाम है रत्नम। क्या नाम है? रत्नम। रत्नम एक 20 वर्ष का बालक है और वह इंजीनियरिंग में पढ़ता है, यानी कि इंजीनियरिंग कर रहा है। जब गांव के अंदर ऐसी परंपरा होती है तो रत्नम के जो परिवार वाले हैं वो लगातार पीढ़ियों से इस रस्म को निभाते आए हैं, यानी कि रत्नम के दादा, रत्नम के पिताजी ने भी ये रस्म निभाई है। तो जब इस रस्म के लिए पैर धोने के लिए जो धोवन रस्म होती है वो करने के लिए जब रत्नम को कहा जाता है तो रत्नम साफ इनकार कर देता है। वो कहता है कि भाई ये जो रस्म है ये मैं नहीं करूँगा, ये मेरे परिवार वाले इसलिए कर रहे थे कि वो अपने आप को दलित मानते थे, पिछड़ा मानते थे, इसलिए वो जो शक्तिशाली जातियां हैं उनका, उनकी गुलामी करते थे। लेकिन रत्नम ने ऐसा करने से साफ मना कर दिया होता है। जो ये शक्तिशाली ताकतवर जो जातियां होती हैं वो रत्नम के इस व्यवहार से बड़ी हैरान हो जाती हैं और इसके लिए रत्नम को विशेष प्रकार से शोषित किया जाता है, पीड़ित किया जाता है समाज के लोगों के द्वारा भी और उसके खुद के समुदाय के लोगों के द्वारा भी। क्यों? क्योंकि उसके समुदाय के जो लोग होते हैं उनको ये डर होता है कि वो सभी अपनी जो रोजी रोटी चलाते हैं वो इन्हीं ताकतवर जातियों के खेतों में काम करके चलाते हैं, तो इसलिए वो लोग भी रत्नम पर दबाव बनाते हैं कि वह धोवन की रस्म करे, लेकिन रत्नम साफ मना कर देता है कि मैं ऐसा नहीं करूंगा। तो जो ताकतवर जातियां होती हैं बच्चों वो रत्नम के साथ में बुरा व्यवहार करती है और उसको बहिष्कार करने के लिए गांव वालों को प्रेरित करती हैं और एक रात अचानक से रत्नम के घर में आग लगा दी जाती है। रत्नम बड़ी मुश्किल से अपनी माँ को वहाँ से निकाल के लेके आता है और वह अपने इस अन्याय के लिए, यानी उसके साथ में जो अन्याय हो रहा है उसके लिए वह पुलिस में जाके रिपोर्ट लिखवाता है और उसने एक कानून का उसने सहारा लिया है और उस कानून का क्या नाम है? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी। यह एक कानून का नाम है और इस कानून के तहत रत्नम क्या करता है कि पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट दर्ज करवाता है, पूरी कार्रवाई होती है, मीडिया आती है, टीवी वाले आते हैं, पूरी रिपोर्ट बनाई जाती है और यह पूरा मुद्दा देश के अंतर्गत प्रकाशित किया जाता है और धीरे-धीरे सरकार इसमें हावी होती है और हावी होने के बाद में ये जो धोवन की रस्म है इसको हमेशा के लिए समाप्त कर दिया जाता है। तो इस पूरी कहानी के माध्यम से, इस पूरी केस स्टडी के माध्यम से बच्चों आप समझ गए होंगे कि किस प्रकार से समुदाय के अंतर्गत जो कुछ पिछड़े लोग हैं या जो दलित लोग हैं उनके साथ में अपमान, भेदभाव, हिंसा की भावनाएं या हिंसा की घटनाएं हो रही हैं तो उनके लिए फिर कानूनों का निर्माण किया जाता है और उन कानूनों के माध्यम से उन्हें न्याय प्रदान किया जाता है। तो बच्चों ये जो कानून है ये कानून और कौन-कौन से हैं, यानी कि ये जो कानून की बात की गई जिसमें रत्नम को न्याय प्राप्त हुआ अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस नवासी ये क्या है, और ऐसे ही और भी बहुत सारे कानून हैं जो ऐसे समुदायों को जो कि हाशिए पे हैं उनकी रक्षा करते हैं, तो उनके बारे में हम इससे अगले वाले भाग में पढ़ेंगे। तो बच्चों, इस भाग के तहत हमने क्या-क्या पढ़ा? हमने जाना कि जो हाशियाकरण से निपटने के लिए मौलिक अधिकार हैं वो किस प्रकार से रक्षा करते हैं, किस प्रकार से विशेष प्रावधान प्रदान करते हैं हाशियाई लोगों को। दूसरी बात हमने ये पढ़ी कि समाज, सामाजिक जो समाज के अंदर जो सरकार होती है वो सामाजिक न्याय किस तरीके से स्थापित करती है, सामाजिक न्याय स्थापित करने के लिए जो आरक्षण की व्यवस्था है वो किस प्रकार से कार्य करती है, और आरक्षण के माध्यम से जो पिछड़े हुए लोग हैं उनको समाज में समानता किस प्रकार से प्रदान की जाती है। तो इन सब के बारे में हमने इस भाग के तहत पढ़ा। अगले भाग में हम विभिन्न प्रकार के कानूनों के माध्यम से हाशियाकरण को कम करने के तरीके देखेंगे, पढ़ेंगे। ठीक है, तब तक के लिए बने रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।